लोकसभा चुनाव के बीच राजा भैया एक बार फिर से चर्चाओं का विषय बने हुए हैं। uttar pradesh की कई सीटों पर राजा भैया का प्रभाव माना जाता है, जिसके चलते बीते दिनों गृह मंत्री अमित शाह को भी राजा भैया से मुलाकात करनी पड़ी और उसके बाद से कयास लगाए जा रहे थे कि राजा भैया भारतीय जनता पार्टी को समर्थन देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। राजा भैया ने अपने कार्यकर्ताओं, अपने समर्थकों को खुले तौर पर छोड़ दिया। उन्होंने साफ कहा कि आप जिसे चाहें उसे समर्थन दें, जिसे चाहें उसे वोट दें, लेकिन विवेक का इस्तेमाल करें। राजा भैया के इस फैसले पर जो है एनडीए खेमे में नाराजगी देखने को मिली। हाल ही में अनुप्रिया पटेल ने राजा भैया पर जिस तरीके से हमला बोला, उसके बाद से राजभर का भी बयान सामने आया। अब माना यही जा रहा है कि इससे राजा भैया काफी ज्यादा नाराज हो गए हैं और samajwadi party को समर्थन दे रहे हैं। बताते चलें कि राजा भैया और samajwadi party का पुराना रिश्ता रहा है और ऐसे में माना यही जा रहा है कि जिस ढंग से एनडीए खेमे ने उनके खिलाफ मोर्चा खोला है, अब अंदर ही अंदर वो कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से samajwadi party को समर्थन दे रही हैं। राजा भैया का समर्थन देना samajwadi party के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि हो सकती है, क्योंकि राजा भैया का uttar pradesh की राजनीति पर अच्छा खासा प्रभाव रहता है, जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी को भी मजबूर होना पड़ा और बीते दिनों गृह मंत्री अमित शाह को राजा भैया से मुलाकात करनी पड़ी, लेकिन दुर्भाग्य से यह डील हो नहीं पाई। सबकी दिलचस्पी इस बात को जानने में थी कि आखिर गृह मंत्री अमित शाह और राजा भैया के बीच बंद कमरे में वह कौन सी डील हुई जिस पर राजा भैया नहीं माने और कहीं ना कहीं uttar pradesh की राजनीति में एक बड़ा उलटफेर हुआ। राजा भैया साफ तौर पर किसी दल को समर्थन देने से इनकार कर देते हैं। इसी कड़ी में uttar pradesh के pratapgarh स्थित राजकीय इंटर कॉलेज मैदान में samajwadi party के प्रमुख अखिलेश यादव की रैली में राजा भैया के समर्थक पूरे हुजूम के साथ नजर आए। उन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और samajwadi party को समर्थन दिया। बता दें कि हजारों की संख्या में जनसत्ता दल के कार्यकर्ता अखिलेश की रैली में झंडे बैनर के साथ नजर आए, जिस पर अखिलेश यादव ने इशारों इशारों में उनका धन्यवाद कर दिया। बता दें कि samajwadi party के प्रमुख इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी डॉक्टर sp सिंह पटेल के समर्थन में जनसभा को संबोधित करने pratapgarh पहुंचे थे। इस दौरान अखिलेश यादव ने अपने संबोधन में राजा भैया का नाम लिए बिना कहा कि जो पहले नाराज थे अब उनका भी समर्थन मिल रहा है। congress और आम आदमी पार्टी साथ है ही, लेकिन अन्य दल भी साथ आ गए हैं। अखिलेश यादव के इस बयान से सवाल उठ रहे हैं कि क्या राजा भैया अंदर ही अंदर अब samajwadi party को समर्थन दे रहे हैं और जिस ढंग से उनके रैलियों में राजा भैया के कार्यकर्ता समर्थक पहुंच रहे हैं झंडे और बैनर के साथ, यह अपने आप में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा संदेश है कि राजा भैया खुले मन से samajwadi party को और अखिलेश यादव को समर्थन करने के लिए राजी हैं। फिलहाल राजा भैया की रणनीति को लेकर के आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।